हेलो बच्चों, कैसे हो सब? मैं हूं निकिता और मैं स्वागत करती हूं आप सभी का doubtnut में। तो जैसे कि तुम लोग जानते हो, हम लोगों ने मॉडल वर्ब्स का जो टॉपिक है वो शुरू किया था और आज बेटा इसका है लेक्चर नंबर थ्री। अब लेक्चर नंबर थ्री में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं हम, वो बताने से पहले ये बता देती हूँ कि अगर किसी बच्चे ने पहले का लेक्चर नहीं देखा है तो पहले के लेक्चर्स में मैंने ये सभी चीज़ें करवा दी हैं। पहला लेक्चर जो था उसमें बेटा बेसिक इन्फॉर्मेशन, बेसिक नॉलेज दी थी मैंने कि ये मॉडल वर्ब क्या है और मस्ट जो एक मॉडल वर्ब है उसके कहाँ कहाँ किधर किधर क्या क्या इस्तेमाल होते हैं। वैसे ही लेक्चर टू में हमने ऑट टू, ये जो आपका O U G H T ought to, ये जो आपका मॉडल वर्ब है ना, इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ किया जाता है वो बताया था। आज है आपका लेक्चर नंबर थ्री। आज की क्लास में हम क्या पढ़ने वाले हैं देख लेते हैं। तो बेटा आज की क्लास में मैं मॉडल वर्ब्स, कौन से वाले मॉडल वर्ब्स, विल और शैल, ये दोनों जो मॉडल वर्ब्स है ना, इनके बारे में आपको बताने वाली हूं कि ये कहाँ लगते हैं, कब कब इनका इस्तेमाल होता है, कौन सी कौन सी फीलिंग बताने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो I hope कि इससे पहले के लेक्चर्स में मस्ट और ऑट टू के जो है इस्तेमाल आपको क्लियर होंगे। चलो तो बेटा ये मॉडल वर्ब्स जैसे कि मैं बता चुकी हूँ कि बहुत सारे होते हैं, ठीक है। आपके सिलेबस में जो स्पेशली है ना वो ये वाले मॉडल वर्ब्स पूछे जा रहे हैं। अब इन वाले मॉडल वर्ब्स में से क्या है, इन वाले मतलब बहुत सारे मॉडल वर्ब्स हैं, हम अभी जो पढ़ा रहे हैं वो ये वाले पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इसमें से मैंने आपको ये करवा दिया है, ये करवा दिया है और ये वाला डेयर, डेयर वाला भी मैं बता चुकी हूँ। आज की क्लास में हम क्या करने वाले हैं, आज की क्लास में शैल और विल के बारे में, ये वाले दो मॉडल वर्ब्स के बारे में मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ। ठीक है बेटा, चलो तो शुरू करेंगे आज की क्लास, शैल और विल। ये विल और शैल के बारे में तो आपने पहले भी कहीं पर सुना होगा, कहाँ सुना है, कौन बताना चाहेगा मुझे सबसे पहले जल्दी से, कौन सा बच्चा मुझे बताना चाहेगा विल और शैल का के बारे में हम पहले भी कहीं पर पढ़ चुके हैं, कहाँ पर पढ़ा था हमने? फाइव सेकेंड्स का टाइम है तुम्हारे पास, जल्दी से आंसर करो, कहाँ पढ़ा था हमने? विल का उपयोग, शैल का उपयोग, है ना, ये एक प्रकार की सहायक क्रिया है और ये सहायक क्रिया ऐसी सहायक क्रिया है जो हमें समय भी बताती है। कौन सा समय? फ्यूचर के बारे में बताती है। तो इसको हमने टेंसेस के टाइम पर पढ़ रखा है बेटा, है ना, क्योंकि ये समय भी बताती है, फ्यूचर का समय, और साथ ही साथ बेटा ये किसी काम के होने के पीछे का मूड, फीलिंग वगैरह भी बताती है। तो इसलिए ये क्या है बेटा, ये एक हेल्पिंग वर्ब है। कौन सी वाली? ये एक मॉडल वर्ब है। ये ना टाइम भी बताती है, तो ये साथ ही साथ मूड्स और क्या फीलिंग भी बताती है। तो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है ये, ठीक है।
अब इसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। चलो तो शुरू करते हैं। अब जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि shall and will are both modal verbs primarily used to express the future tense. दोनों के दोनों क्या हैं? दोनों के दोनों एक ऐसे मॉडल वर्ब हैं जिनका मुख्य तौर पर इस्तेमाल होता है फ्यूचर टेंस दर्शाने के लिए, यानी कि ये बताने के लिए कि कोई काम जो है वो कब हो रहा है, वो फ्यूचर में होगा, फ्यूचर भविष्य में, आने वाले समय में होगा। ये बताने के लिए, ये दिखाने के लिए विल और शैल का इस्तेमाल होता है। जैसे कि I will go to school, I will study tomorrow, I will party, I will sleep on time, है ना। तो ये क्या है, सब कुछ मैं बता रही हूँ कि आने वाले टाइम में मैं ऐसा ऐसा करूंगी, I shall eat healthy food, है ना। तो ये सारी चीज़ें क्या है, विल और शैल का जब जब इस्तेमाल होता है, यानी कि हम आने वाले समय, भविष्य के समय की बात कर रहे हैं। तो मुख्य तौर पर इनका इस्तेमाल तो फ्यूचर टेंस दिखाने के लिए होता है, ठीक है। अब बेटा आप लोगों ने विल और शैल को पढ़ा भी होगा कि विल कहाँ यूज करते हैं, शैल कहाँ यूज करते हैं। चलो तो एक बार देख लेते हैं दोबारा से कि विल और शैल का हम इस्तेमाल कैसे करते हैं। शैल का इस्तेमाल बेटा फर्स्ट पर्सन के लिए होता है। फर्स्ट पर्सन यानी कि पहला व्यक्ति, पहला व्यक्ति यानी कि जब हम किसी इंसान से बात कर रहे होते हैं तो पहला व्यक्ति कौन है, मैं या हम, और मेरे लिए दूसरा व्यक्ति कौन है, आप, और तीसरा व्यक्ति जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं ना, वह सभी, वो लड़का, वो लड़की, अमित, पूजा, रागिनी, जो भी नाम है, वो हमारे लिए तीसरा व्यक्ति है। पहला व्यक्ति, दूसरा व्यक्ति यानी कि मैं या हम, पहले इंसान, तुम या तू जो है, है ना, इंग्लिश में अगर इंग्लिश के अलावा हिंदी में बात करूं मैं तो ऐसे फर्स्ट और सेकंड पर्सन होता है, लेकिन इंग्लिश में बात करते हैं आई, वी फर्स्ट पर्सन है, you second person है, बाकी they, he, she, it, Amit, Ragini, Pooja, Akash, Nilesh, जिसका भी नाम लेना है वो सारे तीसरे लोग हैं, ठीक है बेटा। तो क्या है यहाँ पर कि आप ना शैल का इस्तेमाल करते हो फर्स्ट पर्सन के साथ सिंगुलर एंड प्लूरल में, ठीक है। क्या है फर्स्ट पर्सन यानी कि जब भी आई और वी का इस्तेमाल होगा तो शैल का इस्तेमाल होगा, ठीक है। अगर मैं बोलूं आई और मैं आई के बारे में फ्यूचर टेंस में होने वाली कोई चीज बताना चाह रही हूँ, मैं बोलना चाह रही हूँ कि कल मैं स्कूल जाऊंगी, तो मैं क्या है आई की बात करूंगी या we, first person में जब बात करूंगी तो I shall go to school, we shall party tomorrow, we shall go to a museum, I shall finish my homework. तो ये सारी चीजें क्या है बेटा, आई और वी का जब इस्तेमाल होता है फ्यूचर में तो उसके साथ शैल लगता है। यहाँ पे देखो शैल का उपयोग कब कब होता है। अब साथ ही साथ बेटा विल का उपयोग कब कब होता है, तो आप विल का इस्तेमाल तब तब करते हो जब आपको सेकंड या थर्ड पर्सन की बात करनी होती है, यानी कि जब आप you, he, she, it, they इन लोगों के बारे में कभी बात करो या किसी का नाम ले रहे हो, है ना, सेकंड या थर्ड पर्सन की जब बात होती है तब हम विल का उपयोग करते हैं। ये सिंगुलर और प्लूरल दोनों जगह पे लगता है बेटा, ठीक है। तो बस इतना समझ लो, विल और शैल में सबसे बड़ा अंतर कहाँ आता है? विल और शैल में सबसे बड़ा अंतर इनके इस्तेमाल पर आता है। इनका इस्तेमाल कैसे होता है? शैल का इस्तेमाल फर्स्ट पर्सन के साथ होता है, आई और वी. विल का इस्तेमाल सेकंड और थर्ड पर्सन के साथ होता है, you, he, she, it, they, ठीक है। चलो, तो ये हो गया बेटा इनका जनरल इस्तेमाल। नॉर्मल तरीके से जब हम इनके इस्तेमाल करें तब हम ऐसे इस्तेमाल करते हैं। पर ये तो हमने फ्यूचर टेंस में भी सीखा था, ये तो हमने टेंसेस की क्लास में भी सीखा था। अभी हमें क्या सीखना है? अभी हम इनको मॉडल वर्ब्स के तरीके से, यानी कि ऐसी क्रिया जो मुख्य काम को करने के पीछे का क्या मूड, क्या फीलिंग, क्या भावना रही हो, ये बताते हैं हमें। उसके तौर पे विल हमें कौन सी फीलिंग्स बताता है, शैल हमें कौन सी फीलिंग्स बताता है, हम ये पढ़ेंगे, ठीक है। ये तो आपने किस में पढ़ा है, टेंसेस में पढ़ा है, बट विल एक मॉडल वर्ब भी है, शैल एक मॉडल वर्ब भी है। तो शैल कौन सी कौन सी फीलिंग्स बताता है और विल कौन सी कौन सी फीलिंग्स बताता है वो पढ़ते हैं, ठीक है। चले, तो सबसे पहले हम आते हैं हमारे विल पर। तो विल की फीलिंग्स क्या है? अब देखो बेटा, will is used to make a prediction. Prediction का मतलब क्या है? ये देखो, भविष्यवाणी। जब आप ना फ्यूचर के बारे में कोई चीज प्रिडिक्ट कर रहे हो, यानी कि संभावना उसकी लगा रहे हो, भविष्यवाणी कर रहे हो, ऐसा होगा, ठीक है, ऐसा हो सकता है। तो जब आप फ्यूचर की बात करो और फ्यूचर में कोई प्रिडिक्शन, कोई भविष्यवाणी करो कि यार कल तो बारिश होएगी, है ना, तो इट विल रेन टुमारो, ठीक है, वो कल ऑफिस नहीं आएगा, he will not come to office tomorrow. तो यहां पर क्या है, यहां पर जब हम आने वाले समय में भविष्यवाणी करते हैं, जब हम किसी भविष्य की चीज को लेकर, भविष्य में होने वाले काम को लेकर हम कोई अपना राय बताते हैं, तब हम विल का इस्तेमाल करते हैं। आ गया समझ में सभी बच्चों को? लिख लोगे तो बेटा और बहुत बढ़िया काम करोगे आप, कि हम क्या करते हैं जब हम भविष्य में होने वाले किसी काम को, है ना, पहले से उसका अनुमान लगा लेते हैं कि ऐसा तो होगा, यानी कि भविष्य में ऐसा होगा, मैं कोई भविष्यवाणी कर रही हूँ कि ऐसा होगा, वैसा होगा, ये होगा, वो होगा, धरती तबाह हो जाएगी। तो क्या है, भविष्य में होने वाले किसी काम की मैंने पहले से अनुमान लगा लिया है, भविष्यवाणी कर ली है। तो ये जब ऐसी भावना हो, तब मैं, ऐसी फीलिंग हो, तब मैं विल का उपयोग करूंगी। अब मैं बोल रही हूँ कि भाई 2000, अभी एक बीच में बहुत सालों पहले एक अफवाह फैली थी 2012 में धरती जो है वो क्या हो जाएगी, नष्ट हो जाएगी। तो जितने लोग 2010 में रह रहे थे वो क्या बोलते थे, यार the earth is go, earth will be what, earth will be destroyed, है ना। तो हम क्या बोलते थे, अर्थ विल बी डिस्ट्रॉयड। तो यहां पर इस तरीके से विल लगाया जाता था कि वो नष्ट हो जाएगी, ठीक है। तो या फिर our lives will come to an end, हमारी जिंदगियां एक अंत में आ जाएंगी, मतलब हम सब मर गए, मर जाएंगे, we will die in 2012, हम मर जाएंगे। तो सब लोग बैठ के भविष्यवाणी कर रहे थे, तो बेटा विल लगा रहे थे, है ना, कि भाई 2012 में, और ऐसा कुछ हुआ नहीं, सब जिंदा है, हम भी जिंदा है, आप भी जिंदा हो, सब जिंदा है, है ना। लेकिन उस समय पे कितना था, लोग भविष्यवाणी करते थे भाई पृथ्वी नष्ट हो जाएगी, है ना, और क्या कहते हैं हम सब मर जाएंगे, तो क्या हो जाएगा, सब लोग क्या बोलते थे इंग्लिश में, अब वो भविष्य के लिए तैयारी कर रहे थे तो क्या बोलते थे कि ऐसा हो जाएगा, तो वी ऑल विल डाई, है ना, तो विल का उपयोग हुआ। तो यहाँ पर आप जब भविष्य को लेकर कोई अनुमान लगाओ, भविष्यवाणी करो, तो विल का इस्तेमाल करते हैं। आ गया समझ में? एग्जाम्पल्स देखो। The world population will grow a lot in the next fifty years. कह रहे हैं दुनिया भर की जो जनसंख्या है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी अगले आने वाले पचास साल में। तो बेटा देखो विल का उपयोग किया, है ना, तो हम भविष्यवाणी कर रहे हैं कि अगले पचास साल में तो जनसंख्या बहुत बढ़ जाएगी। क्या बढ़ गई है? नहीं, हम अंदाजा लगा रहे हैं कि हो जाएगा ये, मतलब हमें लगता है, भविष्यवाणी कर रहे हैं कि ऐसा हो जाएगा, तो हमने विल का उपयोग किया। वैसे ही बेटा I think I will stay in this company until I retire, है ना, तो ये आई और ये देखो जब हम ऐसे करके लिखते हैं ना, कॉमा लगा के और डबल एल लगा देते हैं, ये जो कॉमा है बेटा, इस कॉमा को अपोस्ट्रोफी बोला जाता है, ठीक है। और ये जो है ना, ये ना दो शब्दों को जोड़ने के काम आता है। तो देखो आई के साथ विल का शॉर्ट फॉर्म लगा दिया, I will, ठीक है। तो कह रहे हैं I think, मुझे लगता है, I will stay in this company, मैं इस कंपनी में रहूंगी कब तक, जब तक मैं रिटायर नहीं हो जाती। तो आप भविष्यवाणी कर रहे हो, मुझे लगता है यार मैं इसी कंपनी में रहने वाली हूँ जब तक मैं रिटायर नहीं हो जाती। तो ये क्या हुआ, ये हुई भविष्यवाणी कि भाई मुझे मतलब यहाँ के doubtnut के बच्चों से इतना प्यार है कि मैं जब तक रिटायर नहीं जाती मैं यहीं पे काम करने वाली हूँ, मैं यहीं पढ़ाने वाली हूँ। तो मैंने भविष्यवाणी करी कि आने वाले समय में ये होने वाला है, है ना, मेरे हिसाब से तो यही होने वाला है कि मैं यहीं पढ़ाने वाली हूँ। तो यहाँ पे बेटा मैंने विल का उपयोग किया, ठीक है। तो अब विल का उपयोग कहाँ कहाँ होता है? सबसे पहला उपयोग, ठीक है, अगर जनरल तरीके से आम तौर पे बात करें तो विल का उपयोग हम सेकंड और थर्ड पर्सन के साथ करते हैं। और दूसरा बेटा, जब जब हमें भविष्यवाणी करनी हो, जब जब हमें भविष्य के बारे में अनुमान लगाना हो तो विल का उपयोग होता है। क्लियर है इतना? आ गया सभी को समझ में। अगला देखो, जब हम बेटा कोई रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, विनती है मेरी, है ना, बड़ी प्यारी सी एक रिक्वेस्ट हम जब किसी से करना चाहते हैं तब हम किसका उपयोग करते हैं? तब हम दोबारा से विल का उपयोग करते हैं, ठीक है। जल्दी से बच्चे लिख लेंगे एक बारी अपने नोटबुक में कि तब हम क्या करते हैं, तब हम विल का उपयोग करते हैं टू मेक अ रिक्वेस्ट, एक रिक्वेस्ट, विनती करने के लिए। देखो, will you bring some more water please, क्या आप मेरे लिए थोड़ा सा और पानी ला दोगे, है ना। अभी हमारे घर पे मेहमान आए, मेहमान को हमने जाके ऐसे पानी दिया, मम्मी ने बोला मेहमान को जाओ जल्दी से चाय पूछ के आओ। तो हम क्या करेंगे, हम उनको जैसे हमने चाय दे दी, पानी दे दिया, तो अभी मेहमान ने बोला कि बेटा एक गिलास पानी और ला दोगे, है ना। तो क्या बोलते हैं इंग्लिश में, रिक्वेस्ट कर रहे हैं ना वो, आपसे प्यार से पूछ रहे हैं कि आप एक गिलास पानी और ला दोगे। तो हम जब रिक्वेस्ट करते हैं तो विल का उपयोग करते हैं। काम क्या है यहाँ पर, काम है बेटा यहाँ पर पानी लाने का, बट वो आपसे कैसी फीलिंग से बोलना चाह रहे हैं, आपसे विनती कर रहे हैं। तो वो क्या बोलेंगे, will you bring some more water, क्या आप थोड़ा और पानी लाओगे प्लीज, है ना। तो यहाँ पर काम क्या है बेटा, पानी लाने का, और वो हम विनती करना चाहते हैं, ये काम के लिए हम विनती कर रहे हैं कि लाने का, पानी लाने का काम क्या आप कर देंगे, विनती कर रहे हैं। इस काम को कराने के पीछे की एक विनती वाली फीलिंग है, वो हम विल से बताते हैं। वैसे ही will you come to the appointment with me. अब सोचो किसी को डॉक्टर के पास जाना है और सुई लगने वाली, इंजेक्शन। अब किस किस को इंजेक्शन से डर लगता है? बच्चों को तो लगता होगा मैं इंजेक्शन से, मैम सुई इतनी बड़ी सुई, मैम इतना डर लगता है, रो बच्चे रो भी जाते हैं, बड़े बड़े बच्चे भी रो जाते हैं, <laughs> मुझे भी बहुत डर लगता है। लेकिन क्या होता है, हम कई बार बोलते हैं ना कि आ, अपने भाई से अपने फ्रेंड से बोलते हैं यार तुम मेरे साथ चलो ना, मेरे को सुई लगवाने से डर लगता है। तो हम क्या है, हम उनसे रिक्वेस्ट करें कि क्या तुम मेरे साथ डॉक्टर के पास चलोगे, तो हम उनसे कैसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं बेटा? अब हम उनसे काम करवाना चाहते हैं, काम क्या है, डॉक्टर के साथ चलना। अब वो काम करवाने के पीछे की फीलिंग क्या है, रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि चलोगे, तो हम क्या बोलेंगे, will you come to the appointment with me, क्या तुम अपॉइंटमेंट में मेरे साथ चलोगे। तो ये क्या थी, एक रिक्वेस्ट थी, कैसे करी हमने, विल के साथ, है ना। तो यहां पर अब क्या हो गया, देखो विल का उपयोग जब भविष्यवाणी और रिक्वेस्ट करनी हो दोनों जगह पे इस्तेमाल होता है। अब तीसरा भी देख लेते हैं। तीसरा इस्तेमाल होता है बेटा जब हम कोई वादा करें, कोई ऑफर कि तुम्हारे लिए कोई प्रस्ताव रखें या कोई वादा करें, है ना। तो वादे और प्रस्ताव, जब हमारी फीलिंग कैसी हो, हम किसी को कोई प्रॉमिस कर रहे हैं या कोई प्रस्ताव रख रहे हैं, तो उसके साथ हम क्या करते हैं, विल का उपयोग करते हैं टू मेक प्रॉमिस और ऑफर्स, है ना, प्रॉमिस एंड ऑफर्स। तो जब प्रॉमिस हो या ऑफर हो तो विल का प्रयोग होगा। आ गया समझ में? ठीक है, एग्जाम्पल देखो, I will call you when I get home, मैं तुम्हें फोन करूंगा जब मैं घर पहुंच जाऊंगा। ये क्या, ये एक वादा है कि यार मैं तुझे फोन करूंगा, टेंशन मत ले, मैं तुझे फोन करूंगा घर पहुंच के, है ना। तो हम क्या है, हम वादा दे रहे हैं कि भाई हम हमारे कॉल, हम तुम्हें कॉल करेंगे एक बार ही घर पहुंच के। ऐसे आपने देखा है हम कई बार प्रॉमिस करते हैं कि don't worry I will help you, tension मत ले, मैं तेरी मदद करूंगा। ये क्या है, ये एक वादा है कि आप उस इंसान की मदद करोगे, है ना। I promise. मम्मी से कई बार मम्मी पकड़ ले कि बेटा इस बार इतने कम नंबर आए हैं, ये तो गलत बात है, है ना। तो हम मम्मी से क्या बोलते हैं, मम्मी प्रॉमिस अगली बार बहुत अच्छे, मैं बहुत मेहनत करूंगा, है ना। तो mummy I promise I will work hard. तो यहाँ पे क्या है, आप प्रॉमिस कर रहे हो अपनी मम्मी से कि मेहनत करोगे, तो आपने क्या बोला, आई विल वर्क हार्ड. तो यहाँ पर प्रॉमिस जब हम करते हैं तो बेटा विल का उपयोग करते हैं। जैसे कि देखो, I will call you when I get home, मैं तुम्हें फोन करूंगा जब मैं घर पहुंच जाऊं। अब ऐसे ही she will help you finish the work, don't worry. अब यहाँ पर क्या है, है ना, यहाँ पर जब हम कोई ऑफर कर रहे हैं कि भाई टेंशन मत लो, ठीक है, तब भी हम क्या करते हैं, अच्छा ठीक है मैं ऑफर का एक चीज बताऊं, ऑफर में हम ऐसे ही बोल सकते हैं, will you like to have some tea, यानी कि क्या आप थोड़ी सी चाय पीना चाहेंगे, तो will you like to have some tea, ठीक है। Will you, या फिर अब मैं क्या कर रही हूँ, मैं ऑफर कर रही हूँ, will you help me. अब मैं क्या कर रही हूँ, मैं आपसे ना आ, ये तो एक क्या हो गई, ये तो एक रिक्वेस्ट हो गई कि क्या आप मेरी मदद करोगे, मैं एक विनती कर रही हूँ आपसे कि क्या आप मेरी मदद करोगे, है ना। तो यहाँ पर क्या है, वैसे ही बेटा अगर मैं कुछ ऑफर कर रही हूँ कि will you, कैसे बोल सकते हैं हम इसमें, ऐसे मैं लिख देती हूँ आप लोगों के लिए, will will you like to have some, will you like to have some tea, है ना। तो यहाँ पर मैंने क्या था, ऑफर था कि चाय पीना चाहोगे, अब आप बता दो हाँ कि ना, चाय पीना चाहोगे बता दो हाँ कि ना, तो अगर पीना चाहेंगे तो बोलेंगे हाँ। तो यहाँ पे बेटा मैं जब रिक्वेस्ट, यहाँ पे तो हम लोग क्या कर रहे थे, प्रॉमिस कर रहे थे, यहाँ पे अब मैंने ऑफर करी, क्या ऑफर करी, चाय पीना चाहोगे, तो यहाँ पे मैंने विल का उपयोग करके क्या करा, मैंने चाय के लिए एक ऑफर किया। तो वहां पे हम क्या करते हैं, विल का उपयोग करते हैं। तो अभी तीन उपयोग हो गए हैं, कौन से कौन से जल्दी से देख लो। एक था प्रिडिक्शन, प्रिडिक्शन का मतलब क्या होता है बेटा, प्रिडिक्शन का मतलब होता है भविष्यवाणी। दूसरा था क्या करना, दूसरा था आपका रिक्वेस्ट करना, तो ठीक है विल का उपयोग हम रिक्वेस्ट में भी करते हैं। तीसरा क्या है, प्रॉमिस या ऑफर, कोई वादा है, कोई प्रस्ताव है, तब भी हम विल का उपयोग करते हैं। आया समझ में? इतना मुश्किल है ही नहीं बेटा, इजी है, बस इसको याद रखना है। आप अपनी नॉर्मल लाइफ में देखो, आपको पता भी नहीं है, आप अपनी नॉर्मल लाइफ में यही सारे रूल अपना रहे हो। जब भी हम कोई प्रॉमिस करते हैं हम विल का उपयोग करते हैं, बट हम सोचते नहीं है, लेकिन आज यहाँ लिखा हुआ है, है ना। तो क्या है, हम हमेशा देखो, आपने आज तक जब भी प्रॉमिस किया होगा आपने ऐसे ही किया होगा, ma'am ma'am please ma'am don't worry I will work hard, है ना, ऐसे ही बोलते ना, मैम डोंट वरी आप निराश मत हो, मैं पूरी मेहनत करूंगा। तो हम अपनी आज तक जिंदगी में जब भी मैं किसी से वादा करते आ रहे थे विल का उपयोग कर रहे थे, पर हमने कभी सोचा नहीं कि ये क्या है, कि ये एक फीलिंग जता रहा है। बट अब आप समझो कि ये एक मॉडल वर्ब है बेटा, ये फीलिंग बताता है, कौन सी, वादे की, ऑफर करने की, कोई भविष्यवाणी की फीलिंग कि भाई कल बारिश होगी, तो मैंने ऑलरेडी क्या कर दिया, प्रिडिक्ट कर दिया भविष्यवाणी की कल बारिश होगी, कि क्योंकि मेरा अनुमान यही कहता है, है ना। और साथ ही साथ जब हम रिक्वेस्ट करते हैं तब भी हम विल का उपयोग करते हैं। तो ये सारी फीलिंग्स आगे आ जाते हैं। अब देखो चौथी फीलिंग क्या है बेटा, जब हम क्या करते हैं, डिस्क्राइब करते हैं कॉन्सिक्वेंसेस, यानी कि कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब परिणाम, किस चीज का परिणाम, एक शर्त का। कंडीशनल फ्रेज, कंडीशनल फ्रेज यानी कि ऐसा छोटा सा वाक्य जिसके अंदर कोई शर्त रखी गई हो। तो जब हम किसी क्या करते हैं, हम बोलते हैं यार ऐसा होगा तो ऐसा हो जाएगा, यानी कि हमने क्या करा, हमने ना किसी शर्त थी, कोई शर्त थी कि ऐसा होगा तो उसका परिणाम क्या निकलेगा, जब हम वो परिणाम बताते हैं तब हम विल का उपयोग करते हैं। If you don't study hard you will fail. अब मैं यहां पे क्या कह रही हूं, If you if you don't study hard you will fail. अभी इतना बड़ा सा लिखा हुआ है, डरना मत बेटा, ठीक है, ये इतना बड़ा सा लिखा हुआ है, डरना मत इसको देखकर कि मैम ये क्या है समझ नहीं आ रहा। ध्यान से सुनो, दो मिनट के लिए इधर उधर से ध्यान हटाओ। देखो, हम जब कोई रखी गई शर्त का परिणाम बताते हैं तब विल का उपयोग करते हैं कि भाई अगर ऐसा नहीं हुआ ना, या अगर ऐसा कर लिया तो ये क्या, ये शर्त है कि ऐसा होगा तो परिणाम क्या होगा, तो ऐसा होगा। तो वो परिणाम जब बताते हैं तो हम विल का उपयोग करते हैं, ठीक है। अगर तुम टाइम पर नहीं उठोगे तो, अगर आपने ये काम, ये कंडीशन है, है ना, कि अगर टाइम पर नहीं उठे, ये कंडीशन है, तो स्कूल के लिए लेट हो जाओगे। तो हमने क्या बोला कि स्कूल के लिए लेट हो जाओगे, ये एक परिणाम है कि अगर आपने ऐसा नहीं किया, अगर आपने ये कंडीशन पूरी नहीं करी, टाइम पर नहीं उठे तो लेट हो जाओगे। तो इस ये चीज अगर नहीं करी, ये कंडीशन आपने ये शर्त नहीं मानी, तो आप क्या करोगे, तो ऐसा परिणाम आएगा कि लेट हो जाओगे। तो ये जो परिणाम निकलता है ना, उसमें हम वो परिणाम का वर्णन करने के लिए, वो परिणाम को समझाने के लिए विल का उपयोग करते हैं। अब यहाँ पे मेरे लिखे हुए वाक्य को देखो एक बार। अब मेरा वाक्य यहाँ पर क्या कह रहा है बेटा, मेरा वाक्य कह रहा है कि ये कंडीशन है कि if you don't study hard, ये क्या है, ये कंडीशन है कि बेटा अगर ढंग से पढ़ाई नहीं करी, अच्छे से मेहनत लगा के, तो इसका रिजल्ट क्या होगा कि यू विल फेल. तो ये क्या निकला, ये इसका रिजल्ट निकला। कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब बेटा रिजल्ट ही होता है, परिणाम, है ना, रिजल्ट। तो अगर ये कंडीशन नहीं मानी गई तो उसके परिणाम स्वरूप हम क्या हो जाएंगे, फेल हो जाएंगे। तो जब हम परिणाम को समझा रहे हैं वहां पे विल का उपयोग होता है, ठीक है। अगर घर से जल्दी नहीं निकले तो गाड़ी छूट जाएगी, तो है ना, क्या बोलेंगे, if we if we did not leave early तो क्या होगा, we will miss our train, है ना। तो अगर हम घर से जल्दी नहीं निकले, है ना, तो यहां पर मैंने क्या बोला कि अगर ये कंडीशन, ये शर्त अगर हमने नहीं पूरी करी, अगर हम घर से जल्दी नहीं निकलते तो परिणाम में क्या मिलेगा कि गाड़ी छूट जाएगी। तो जब मैं परिणाम समझा रही हूं तो विल का उपयोग होगा कि we will miss our train, तो यहाँ पे विल का उपयोग हुआ, समझे। देखो, if it rains I will take my umbrella. अब वो कह रहे हैं कि अगर अगर ऐसा हुआ, अगर ये शर्त रही, अगर ऐसी कंडीशन आ गई, अगर ऐसी परिस्थिति आ गई कि बारिश हो गई, तो उसके उसके परिणाम स्वरूप हम क्या करेंगे, हम अपना छाता ले लेंगे। तो देखो जो रिजल्ट आया उस रिजल्ट में मैंने क्या करा, विल का उपयोग करा, समझ रहे हो बेटा। If they win the next match, अगर वो अगला मैच जीत गए, if they win the next match, अगर वो अगला मैच जीत गए, यानी कि अगर ये शर्त है, अगर ये शर्त हो गई, यानी कि ये कंडीशन है, अगर ऐसी कंडीशन आ गई कि वो अगला मैच जीत गए, they will go through to the final, वो कहाँ पहुंच जाएंगे, फाइनल में पहुंच जाएंगे, है ना, वो फाइनल में पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पे देखो दे विल. अच्छा, इंडिया पाकिस्तान का मैच होता है तो हम क्या कहते हैं, भाई अगर इंडिया जीत गई ना मैं तुम्हें पार्टी दूंगा, होता है, है ना। तो यहाँ पे क्या आप शर्त रख रहे हो कि अगर ऐसा हो गया तो मैं तुम्हें पार्टी दूंगा। तो ये शर्त अगर हो गई, आपने शर्त रखी कि अगर इंडिया जीत गई तो उसके परिणाम में क्या होगा, इंडिया के जीतने पे क्या करोगे आप, उसके रिजल्ट के तौर पे पार्टी दोगे। तो हम इसे इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, if India wins the match, अगर इंडिया मैच जीत जाती है, ये कंडीशन है कि अगर ऐसा होता है तो आप परिणाम में क्या करोगे, आप बोल रहे हो कि मैं पार्टी दूंगा, I will throw a party, तो आई के साथ मैंने विल लगाया। तो बेटा जब आप किसी कंडीशन का, किसी शर्त का जब परिणाम बताते हो उसमें विल लगाते हो कि if India wins the match I will throw a party, अगर ऐसा हो जाता है तो मैं क्या करूंगा, I will throw a party, वहां पे विल आता है, सिंपल है ना। तो अभी तक हमने क्या देखा विल का उपयोग, कभी हम भविष्यवाणी करते हैं किसी आने वाले समय की तो हम विल लगाते हैं, बेटा कोई विनती करते हैं तो विल लगाते हैं, कोई ऑफर या कोई प्रस्ताव रखा या कोई वादा किया, प्रॉमिस किया तो विल लगाते हैं। और अगर हम कोई शर्त है और उस शर्त का परिणाम क्या होगा इस बारे में बात करते हैं तो हम विल लगाते हैं। ये चार चीजें हैं। आगे सभी बच्चों को समझ में क्लियर है यहाँ तक? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ कि मैम बढ़िया हमें क्लियर है, और अगर नहीं है तो बताओ, डाउट जो होगा वहीं के वहीं सॉल्व कर दिया जाएगा। फिर मैं आगे आती हूँ और अब शैल के बारे में बताती हूँ। शैल भी बहुत ईजी है, ठीक है। चलो नो डाउट आ रहा है समझ में, ध्यान देंगे सब समझ में आएगा। चलो आगे देखते हैं। अब शैल क्या बोलता है, शैल बोलता है कि भाई देखो शैल का उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं, अभी मैंने बताया ना फर्स्ट पर्सन के साथ। फर्स्ट पर्सन यानी कि कौन बेटा, हम और मैं, वी और आई। फर्स्ट पर्सन के साथ हम शैल का उपयोग करते हैं। तो देखो आप जब कोई ऑफर कर रहे हो, किसको ऑफर कर रहे हो, आई या वी को, जब आप किसी फर्स्ट पर्सन को ऑफर दे रहे हो, ठीक है, तब आप क्या करोगे, तब आप शैल का इस्तेमाल करोगे। यानी कि ऑफर तो यहां पर भी है, ऑफर वहां पे हम किसी को प्रस्ताव दे रहे थे तो प्रस्ताव बेटा यहां भी दे रहे हैं, पर वहां हम किसी अन्य व्यक्ति को, दूसरे या तीसरे व्यक्ति को प्रस्ताव दे रहे थे। यहां हम पहले इंसान को, पहला इंसान मेरे लिए कौन, मैं तो हूं, है ना, या मैं, हमारे लिए कौन है पहला इंसान, हम। तो बेटा आपके लिए पहला इंसान कौन, आपके लिए पहला इंसान आप हो, मैं आपके लिए दूसरी व्यक्ति हूं, तो मेरे लिए पहला इंसान मैं हूं और बाकी सभी इंसान जितने भी लोग हैं दुनिया में वो मेरे लिए दूसरे लोग हैं, आप मेरे लिए दूसरा इंसान हो और जिसकी हम बात कर रहे हैं तीसरा इंसान है वो, है ना। तो यहाँ पर शैल क्या है, आप यहाँ पे भी प्रस्ताव रखते हो, पर अगर वो प्रस्ताव पहले इंसान का इस्तेमाल करते हुए किया जा रहा है तो वहां पर विल नहीं शैल लगा देना। देखो shall I make some lunch, अब मैं ऑफर रख रही हूँ कि क्या मुझे, मैं, क्या मैं थोड़ा सा खाना बना दूं, लंच बना दूं आपके लिए, है ना। तो ये प्रस्ताव मैं अपने अपने बारे में रखते हुए कर रही हूँ, अपनी बात कर रही हूँ कि क्या मैं ये काम मैं कर दूं, तो मैं आपको ऑफर दे रही हूँ कि अगर आप चाहो है ना। इफ यू वांट आई, क्या अगर आप चाहो, या फिर अगर मैं बोलूं कि आ, क्या मैं थोड़ा सा खाना बना दूं आपके लिए, आज जैसे घर पे गेस्ट आते हैं तो मम्मी बोलती ना कि थोड़ी सी चाय बना के लाऊं, है ना, थोड़ी सी चाय बना के लाऊं। जब घर पे सोचो, ऐसे इमेजिन करो कि घर पे गेस्ट आए हैं, है ना, तो वो आके बैठते तो मम्मी क्या बोलती हैं कि मैं आपके लिए थोड़ी सी चाय बना कर लाऊं। तो ये क्या है बेटा, ये ऑफर है, आप उनको चाय ऑफर कर रहे हो कि चाय बनाकर लाऊं, तो पर ये आप ऑफर किस किस हिसाब से कर रहे हो, आप अपने हिसाब से कर रहे हो कि मैं क्या आपके लिए चाय बनाकर लाऊं। तो बेटा आप अपने अपने आप को, पहला व्यक्ति कौन, हम, है ना, आई और वी। तो जब भी आप कोई ऑफर कर रहे हो और ऑफर करते समय आई या वी का इस्तेमाल हो रहा है तो वहां पर ऑफर के टाइम पर शैल का इस्तेमाल करना, विल का इस्तेमाल मत करना, समझ गए। देखो shall I make some lunch, क्या मैं लंच बना दूं, तो ये क्या था, ये एक ऑफर था, पर इसमें आई आई आ रहा था ना, तो हमने शैल लगाया। Will I make some lunch नहीं होगा, फिर होगा shall I make some lunch, क्या मैं थोड़ा सा खाना बना दूं, है ना। तो ये काम कौन करने वाला था, मैं, तो मैं अपने हिसाब से आई और वी के साथ शैल लगाऊंगी। बट अगर कोई और आई या वी के अलावा, है ना, अमित, पूजा, किसी और का नाम होता, ही शी लिखा होता, तो हम विल लगाते, पर नहीं, हम यहाँ पर आई के साथ, आई और वी के साथ ऑफर जब रखते हैं तो हमेशा शैल लगाते हैं। Shall we help you with your bags. अब क्या है, किसी के पास बहुत भारी भारी बैग है, है ना, ऐसे होता है ना, हम लोग देखते हैं ना कोई बूढ़े से अंकल हैं बेचारे, बहुत भारी भारी बैग्स लेकर जा रहे हैं, तो हम क्या होते हैं, छोटे छोटे बच्चे कई बार बोलते हैं ना ऐसे कि आ, हम आपकी मदद कर दें बैग उठाने में, है ना बेटा, हम आपकी मदद कर दें बैग उठाने में। आप उनको ऑफर दे रहे हो, क्या ऑफर कर रहे हो आप, उनको मदद ऑफर कर रहे हो कि भाई हम आपकी मदद कर दें, तो आप क्या कर रहे हो, आप उनको अपनी हेल्प ऑफर कर रहे हो, आप उनके पास अपनी मदद का प्रस्ताव रख रहे हो कि हम आपकी मदद कर सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर बेटा कैसे, पर यहाँ पे आई और वी अगर आता है, अगर लगता है आप अपनी या हमारी, है ना, इस तरीके से अगर बात करते हो तो आप वहां पे शैल लगाओगे। Shall we, shall we help you, क्या हम आपकी मदद करें, विद योर बैग्स, आपके बैग्स उठाने में, ठीक है। तो आई और वी जब भी ऑफर कर रहे हो, जब भी किसी ऑफर के बारे में बात हो रही है उसमें आई और वी की बात हो रही है तो शैल आएगा, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट पर्सन के लिए इस्तेमाल होता है। क्लियर है बेटा, आगे समझ में सभी को? चलो अगला इस्तेमाल, to make suggestions using I और वी। जब आप आई और वी से संबंधित कोई सुझाव दे रहे हो, सजेशंस यानी कि सुझाव, है ना, कि भाई ऐसा कर लो, मेरे हिसाब से तो ऐसा सही है, कोई सुझाव दे रहे हो आप आई और वी का इस्तेमाल करके, तब शैल लगेगा। Shall we go to the park later, बाद में पार्क चलें क्या, सुझाव है, है ना, बाद में पार्क चल लेते हैं, ये क्या है, ये एक सुझाव है। तो बेटा आप किसका, आई और वी का इस्तेमाल करते हुए अगर कोई सुझाव दे रहे हो तो शैल लगाना। आ गया समझ में? देखो shall we have something to eat, क्या हम कुछ खाने के लिए, है ना, क्या हम कुछ, shall we have something to eat, क्या हम कुछ खा लें, क्या है? अब मैं सुझाव दे रही हूँ आपको कि भाई सजेशन दे रही हूँ कि यार कुछ खा लेना चाहिए हमको, है ना। तो क्या वहां पर मैं बोलूंगी कि शैल वी ईट समथिंग या फिर वी शैल ईट समथिंग, हमें कुछ खा लेना चाहिए, बहुत देर से चल रहे हैं भाई, बहुत देर से इधर उधर, है ना, घूम रहे हैं, भटक रहे हैं, अब मैं आपको सुझाव देना चाहती हूँ कि क्या है, हमें ना अब कुछ खा लेना चाहिए, हम थक गए हैं। तो मैं क्या बोलूंगी, वी शैल ईट समथिंग, है ना, वी शैल ईट समथिंग। अब यहाँ बिट क्या है बेटा, ये एक सुझाव है। जब आप आई या वी जैसे सब्जेक्ट का इस्तेमाल करते हुए कोई सुझाव दे रहे हो तो शैल लगाओगे, ठीक है। तो देखो ऑफर या कोई सुझाव आई और वी का इस्तेमाल करते हुए दिया जा रहा है तो शैल आता है। आ गया समझ में? चलो अगला बेटा, कोई फॉर्मल ऑब्लिगेशन, ऑब्लिगेशन यानी कि कर्तव्य, आप कोई अपना औपचारिक कर्तव्य, ठीक है, फॉर्मल कर्तव्य की बात कर रहे हो, जब ऐसी कोई भावना प्रकट करना चाह रहे हो तो शैल लगाना। कैसे? Applicants shall provide evidence of their qualification. अब सोचो तुम सब जो बच्चे यहाँ पे आईआईटी वाईआईटी में जाना चाहते हैं, बढ़िया सी नौकरी वोकरी चाहिए आपको, तो ठीक है। अब तुमने ना नौकरी के लिए क्या कर दिया, आपने नौकरी के लिए गूगल में डाल दिया, फॉर्म भर दिया कि भाई मुझे गूगल में नौकरी चाहिए। अब गूगल वाले आपसे क्या बोलेंगे, अब वो ना आप, आपका गूगल में कोई यार मित्र दोस्त थोड़ी बैठा हुआ है बेटा, वो क्या है, वो तो आपका औपचारिक रिश्ता है, फॉर्मल है। मैंने क्या कहा, हमारे सगे संबंधी नजदीकी लोग क्या होते हैं, उनके साथ हमारा इनफॉर्मल रिश्ता होता है, अनौपचारिक। जो हमारे नजदीकी नहीं है, प्रिंसिपल, जॉब में काम करते हैं तो बॉस, है ना, हमारे आसपास के लोग, सहपाठी, अगर उनसे ज़्यादा नज़दीकी रिश्ता नहीं है तो वो क्या है हमारे लिए, वो एक फॉर्मल रिश्ता है। तो जब आप अपना कोई फॉर्मल औपचारिक कर्तव्य निभाते हो, है ना, या औपचारिक कर्तव्य के बारे में बात करते हो, तो वहां पर शैल लगता है। अब मान लो आपने गूगल की कंपनी में अपनी नौकरी के लिए अप्लाई कर दिया, गूगल में हमारा कोई चाचा थोड़ी बैठा हुआ है, ताऊ जी थोड़ी बैठे हुए हैं जो क्या कर देगा, है ना। गूगल में तो पता नहीं कौन इंसान है, वो हमारे नजदीकी थोड़ी है। तो बेटा वहां पर आप क्या करेंगे, वहां से अगर कोई गूगल से आपसे बात करेगा या आप गूगल में किसी से बात करोगे और अपना क्या करोगे, और अपना एक औपचारिक कर्तव्य निभा रहे होगे या औपचारिक कर्तव्य प्रकट कर रहे होगे, तो वहां शैल का इस्तेमाल करोगे, ठीक है। अब सोचो आप लोगों ने गूगल में ना अपने क्या कर दिया, गूगल में आपने फॉर्म भर दिया कि भाई मुझे नौकरी चाहिए, तो गूगल से आपके पास क्या आया है, गूगल से आपके पास एक चिट्ठी आई है जिसमें लिखा हुआ है कि एप्लीकेंट्स यानी कि जिन जिन लोगों ने अप्लाई करा है, शैल प्रोवाइड, क्या करना चाहिए उनको, उनको सबूत देना चाहिए कि उनके पास, है ना, क्वालिफिकेशन क्या क्या है उनकी। भाई तुमने 10वीं पार कर ली, 11वीं पार कर ली, 12वीं कर ली, हमने फेसबुक में काम किया, फिर हमने 4 साल टाटा में काम किया, जो भी किया, आपकी जो जो भी क्वालिफिकेशन है वो सभी क्या करनी है आपको, आपको उसका प्रमाण देना है कि भाई हाँ भाई मैंने दसवीं क्लास में मैं सौ में से सौ लाया था, बारहवीं क्लास में मैंने पूरे भारतवर्ष में टॉप किया था, इसका प्रमाण दो, सबूत दो। तो अब वो क्या है, अब ये तो बेटा आपसे कैसी फॉर्मल बातचीत हो रही है, फॉर्मल कर्तव्य है ये, है ना। तो यहाँ पर वो अपनी फॉर्मल ड्यूटी, ऑब्लिगेशन यानी कि ड्यूटी, जब आप अपनी कोई फॉर्मल ड्यूटी कर रहे हो वहां शैल का इस्तेमाल करो, ठीक है। गूगल वाले आपको नहीं जानते, आप गूगल वालों को नहीं जानते, सीधी सी बात है। आपने वहां पे नौकरी के लिए अप्लाई किया, उन्होंने आपसे बोला कि भाई जिन जिन लोगों ने अप्लाई किया है वह सभी क्या करें, अपना प्रमाण लेकर आए क्वालिफिकेशन का। तो उन्होंने यहाँ पर क्या बोला, शैल का उपयोग किया। तो जब हम फॉर्मल बातचीत करते हैं और फॉर्मल ड्यूटीज के बारे में बात करते हैं तो शैल लगाते हैं। देखो, guests shall not remove anything from the rooms. अब होटल वगैरह में जाते हैं हम, तो होटल में जिसमें रुके हैं बेटा, जिस मम्मी पापा के साथ घूमने गए मनाली, मनाली में एक होटल लिया, बड़ा शानदार सा कमरा, ठीक है, बहुत सुंदर सा कमरा। अब वहां पे क्या है, होटल वाले चाचा ताऊ थोड़ी हमारे, हम उन्हें थोड़ी जानते हैं भाई, हमारे जान पहचान के हैं नहीं, हमारे नजदीकी नहीं, उनके साथ बेटा हमारा कैसा रिश्ता है, फॉर्मल। तो वहां पे अब क्या है, अब वहां पे जो है हमारी फॉर्मल ड्यूटीज है ये, है ना, कि हम कि हम उनका कुछ नुकसान ना करें, है ना, हम उनको टाइम से पैसा दे दें, ये सारी चीजें। तो उन्होंने क्या, उन्होंने जब हमसे बात करी तो उन्होंने हमसे क्या बोला कि गेस्ट को कुछ भी क्या नहीं करना है, वो हमसे फॉर्मल बातचीत कर रहे हैं, अपनी फॉर्मल ड्यूटी निभा रहे हैं। तो कह रहे हैं कि गेस्ट को कुछ भी कमरे में से नहीं हटाना है, है ना। तो यहाँ पर शैल का उपयोग किया। तो बेटा जब आप अपनी फॉर्मल ड्यूटीज के बारे में बात करते हो या फॉर्मल ड्यूटी निभा रहे होते हो, है ना, तब आप किसका उपयोग करते हो, शैल का उपयोग करते हो, ठीक है, कि वो ये ना करें, है ना, तो हम तब शैल का उपयोग करते हैं। आगे समझ में पहला उपयोग क्या था, आई और वी का इस्तेमाल करते हुए जब हम कोई प्रस्ताव रखते हैं या फिर कोई सुझाव देते हैं तो शैल लगाते हैं। जब हम कोई फॉर्मल ड्यूटी प्रकट करते हैं, है ना, या कर्तव्य फर्ज, तब हम क्या करते हैं, शैल लगाते हैं। अब चौथा क्या है, टू मेक अ प्रॉमिस। जब हम क्या करते हैं बेटा, जब हमें कोई प्रॉमिस करना होता है, किसका इस्तेमाल करके, आई या वी का इस्तेमाल करके जब हमें प्रॉमिस करना होता है तो हम शैल लगाते हैं। I shall never forget the help you gave me, मैं कभी नहीं भूलूंगा वो मदद जो तुमने मुझे मेरी करी। ये तो प्रॉमिस है ना एक, कि यार मैं कभी नहीं भूलूंगा, यार तुमने मेरी इतनी मदद करी ना, मैं कभी नहीं भूलूंगा। तो ये क्या है, I shall never forget the help, है ना, I shall never forget the help you gave me. तो यहाँ पर बेटा प्रॉमिस जब आप आई और वी का इस्तेमाल करते हुए कर रहे हो तो शैल लगा देना। I shan't be late, shan't का मतलब है शैल नॉट. जब हमको शैल और नॉट को क्या करना होता है, इनको जोड़ना होता है, तो इनका एक शॉर्टकट बन चुका है शैंट, ठीक है, इनका शॉर्टकट बन चुका है शैंट। ऐसे ही बेटा विल और नॉट का शॉर्टकट बन चुका है वोंट।
है ना, वोंट, ठीक है, ऐसे। तो शैंट क्या है, शैल प्लस not shan't. तो कह रहे हैं आई शैंट बी लेट। अब इसमें वादा है कि भाई मैं आगे से कभी भी लेट नहीं होऊँगा, पक्का पक्का पक्का, आगे से मैं कभी भी लेट नहीं होऊँगा। तो क्या बोल रहे हो आप, I shall not be late from tomorrow, ठीक है। तो आप क्या बोल रहे हो कि आई शैल नॉट की जगह शैंट भी बोल सकते हो, शैल नॉट भी लिख सकते हो। तो देखो जब आप कोई प्रॉमिस कर रहे हो आई या वी का इस्तेमाल करके, तो आप शैल का इस्तेमाल करोगे। We shall do everything we can to solve the problem. हमें क्या, हम कुछ भी करेंगे प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। तो बेटा दोबारा से आप क्या कर रहे हो, आप एक प्रॉमिस कर रहे हो कि भाई हम कुछ भी करेंगे, बस क्या है, प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। तो जब हम आई और वी का इस्तेमाल करते हुए कोई प्रॉमिस करते हैं तो क्या करते हैं, शैल का उपयोग करते हैं। आ गया समझ में, क्लियर है? छोटी छोटी चीजें बस इसका याद रखना है। चलो, और fifth, to describe the future very formally. जब आप बेटा भविष्य को बहुत औपचारिक रूप से वर्णन करना चाहते हो, बहुत फॉर्मली, है ना, वेरी फॉर्मल तरीके से। आप जब फॉर्मेलिटी टाइप की सुनिए ना, जब बहुत फॉर्मल तरीके से हम भविष्य के बारे में बात करते हैं तब हम क्या करते हैं, हम शैल का यूज करते हैं। We shall overcome this difficult moment, है ना, कि हम कर जाएँगे, मतलब फॉर्मल तरीके से। मैं निश्चित नहीं हूं इस चीज को लेकर, फॉर्मल तरीके से। देखो निश्चित है, है ना, आने वाले समय में क्या होगा उसको लेकर अगर आप निश्चित हो तो विल का उपयोग करोगे, बट आप इतने निश्चित नहीं हो, आप कह रहे हो हो जाएगा, होगा मीन्स विल, हम बोलेंगे ऐसा होगा, मतलब है क्या, भविष्यवाणी, मतलब ऐसा होगा, आपने मान लिया है, आपके अकॉर्डिंग ऐसा ही होगा, है ना। तो जब मैं बोलती हूँ होगा तो क्या होता है, तब मतलब विल, पर मैं बोलूँगी बेटा हो जाएगा, तब क्या होता है, तब आता है शैल। तो होगा और हो जाएगा में फर्क है, है ना। जब मैं बोलती हूँ ऐसा होगा, इट विल रेन, तो बारिश होगी, और मैं बोलूँ इट शैल रेन, तो हो सकता है बारिश हो जाए। यानी कि मेरा ना इतना ज्यादा उस चीज के ऊपर, आने वाले समय में क्या होगा उस चीज के ऊपर मैं इतनी ज्यादा निश्चित नहीं हूं कि ऐसा होगा ही होगा, मैं थोड़ा हल्का फुल्का बोल रही हूँ कि हो जाएगा, है ना। तो ये फर्क है विल और शैल में। विल भी आने वाले समय की भविष्यवाणी की बात करता है, पर वो कहता है होगा। भाई मैं मानती हूँ कि मैं इस कंपनी में रिटायर होने तक रहूँगी, तो मेरे को तो अभी तक तो क्या है, अभी तक तो मैं यही मान रही हूँ ना, आई थिंक अभी तक तो मैं यही मान रही हूँ कि भाई I will stay in this company, मैं इस कंपनी में रहूँगी। तो यहाँ पर क्या था, यहाँ पर जो मैंने बोला वो क्या रहा बेटा, जो मैंने बोला उसमें एक, उसमें एक दृढ़ निश्चय था कि हाँ ये निश्चित था कि ऐसा तो होगा ही होगा, अभी तक के लिए तो बोल दिया तो होगा। लेकिन मैं बोलूँ I think I shall stay, तो यहाँ पे क्या हो गया कि मेरे को लग रहा है कि शायद मैं रहूँगी, मतलब अभी भी मैं निश्चित नहीं हूँ फ्यूचर को लेकर। तो जब आप फ्यूचर के बारे में ना बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से बात करो कि ऐसा होगा, तब आप विल का उपयोग करोगे। लेकिन जब आप फ्यूचर के बारे में थोड़ा ढीला ढाला बात करो कि हो जाएगा ऐसा, तब आप शैल का इस्तेमाल करोगे। तो हम बोल रहे हैं कि we shall overcome this difficult moment.
हम कर जाएंगे, हम करेंगे, वी विल, है ना। अगर मैं बोल दूं वी विल ओवरकम, मतलब ओवरकम मतलब बेटा उभर जाना, है ना, उभर जाएंगे हम इस, इस बुरे हालात से, इस बुरे पल से हम उभर जाएंगे, हम बाहर आ जाएंगे। अगर मैं बोलूं we will overcome this moment, यानी कि हम कर लेंगे, हम बाहर आ जाएंगे, है ना, आएंगे ही आएंगे, हम बाहर आ जाएंगे इस दुख भरी घड़ी से। लेकिन मैं बोलूं वी शैल ओवरकम, यानी कि थोड़ा ना जितना जोश उसमें था, वी विल ओवरकम, हम कर लेंगे, उतना जोश नहीं रहा। अब मैं थोड़ा फॉर्मल तरीके से बात करूंगी, हो जाएगा यार, हम आ ही जाएंगे बाहर, है ना, इस दिक्कत वाली घड़ी से हो सकता है आ ही जाएंगे, ठीक है। तो ये वो होता है। अब देखो, the test shall be carried out by an independent body, ठीक है। अब क्या है, द टेस्ट शैल बी, कैसे किया जाएगा। अब हम क्या बोल रहे हैं, देखो दोबारा से, हो जाएगा, किया जाएगा, है ना, बाहर आ जाएंगे, और एक होता है बाहर आएंगे, हम बाहर आएंगे इस डिफिकल्ट मोमेंट से, यानी कि क्या है उसके अंदर एक निश्चित है वो चीज कि ये करेंगे करेंगे। लेकिन अब मैं बोलूं कि जो टेस्ट है वो कैसे किया जाएगा, टेस्ट जो है वो किया जाएगा एक इंडिविजुअल इंसान से, है ना। तो टेस्ट जो है वो एक इंडिविजुअल इंसान देगा। यहाँ पर इस तरीके से हम फॉर्मल तरीके से, थोड़ा ढीला ढाला तरीके से जब बात करते हैं फ्यूचर के बारे में तो शैल लगाते हैं। पर अगर हम पूरे दृढ़ निश्चय के साथ बोलते हैं कि ऐसा होगा, तब हम विल लगाते हैं। तो बेटा ये फर्क है विल और शैल में, समझ गए सारे के सारे, कोई डाउट? चलो आगे अपना क्विज आता है, उससे पहले एक बार मैं तुम्हें रिवाइज करवा देती हूँ दोबारा से। देखो विल का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है, पहले ये समझो। शैल का प्रयोग हम फर्स्ट पर्सन के लिए करते हैं, जहां जहां आई और वी की बात होगी शैल का प्रयोग होगा। विल का प्रयोग बाकी सभी यानी कि सेकंड और थर्ड पर्सन के लिए, पर्सन के साथ होता है। अब विल का प्रयोग हम भविष्यवाणी करने के लिए करते हैं बेटा, विल का प्रयोग हम कोई विनती करने के लिए करते हैं, विल का प्रयोग कोई प्रॉमिस यानी कि वादा या प्रस्ताव रखते समय भी करते हैं। साथ ही साथ विल का प्रयोग हम तब भी करते हैं जब हम किसी दी गई शर्त को पूरा करने के बाद का परिणाम बताते हैं कि अगर ऐसा हुआ तो ऐसा होगा, तब हम विल का प्रयोग करते हैं। ऐसे ही शैल का प्रयोग होता है जब हम पहले व्यक्ति यानी कि आई और वी का इस्तेमाल करते हुए कोई ऑफर रख रहे हैं, आई और वी का इस्तेमाल करते हुए कोई सुझाव दे रहे हैं, तब भी हम शैल का इस्तेमाल करते हैं। आ, हम और क्या करते हैं, फॉर्मल ऑब्लिगेशन, जब हम किसी फॉर्मल हमारी ड्यूटी के बारे में, कर्तव्य या फर्ज के बारे में बात करते हैं तो शैल का प्रयोग होता है। जब हम एक प्रॉमिस बताते हैं, आई और वी का इस्तेमाल करते हुए हम किसी से कोई वादा करते हैं, तब हम शैल का प्रयोग करते हैं। बेटा जब हम फ्यूचर के बारे में कुछ बात करते हैं पर इतने दृढ़ तरीके से नहीं, इतने निश्चित तरीके से नहीं, थोड़ी ढीला ढाला वे में, तब हम शैल के बारे में बोलते हैं। I will go to school, मतलब मैं जाऊंगा ही जाऊंगा, भविष्य की बात कर रही हूँ, दृढ़ तरीके से निश्चित कि जाऊंगा ही जाऊंगा, ये करूंगा ही करूंगा। I shall go to school, हो सकता है जाऊं, हो सकता है जाऊं, पक्का नहीं है, हो सकता है। तो यहां पर देख रहे हो दोनों चीजें फ्यूचर के बारे में बात कर रही है। विल बहुत स्ट्रांग तरीके से बोल रहा है ऐसा करूंगा, और शैल बोल रहा है कि हो सकता है ऐसा करूं, ये फर्क है। अब आते हैं क्विज पे, क्विज नंबर वन और क्वेश्चन नंबर वन ये रहा। Dash we meet tomorrow morning, would we, should we, shall we, none.
चलो question number two, dash is used with first person. पहले व्यक्ति के साथ, फर्स्ट पर्सन के साथ क्या लगता है? Will, शैल, दोनों या नन? ठीक है, चलो आ जाओ भाई। यहां पर क्या लगेगा बेटा? हम एक क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे वी भी लगा हुआ है और हम एक क्या कर रहे हैं बेटा, हम एक ऑफर दे रहे हैं कि कल मिले, बताओ हाँ कि ना, कल मिले, है ना। तो यहां पर क्या है, shall, shall we meet tomorrow morning, कल सुबह मिले क्या? Option number A. Dash is used with first person, first person के साथ तो शैल लगता है, तो shall is used with first person, खत्म, सिंपल। अब बेटा जो मैंने आज करवाया है ना, इसको घर पे रिवाइज करना बहुत जरूरी है। मॉडल वर्ब सबसे ईजी होते हैं, सबसे आसान मॉडल वर्ब्स होते हैं, इससे आसान कुछ नहीं है, ठीक है। तो विल का उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं, शैल का उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं, मस्ट मैं बता चुकी हूँ, उसका भी रिवीजन कर लेना, मस्ट का उपयोग, ऑट टू का उपयोग और डेयर का उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं। तो इन सब चीज़ों का रिविजन कर लो, ठीक है। साथ ही साथ कुछ एक्सरसाइजेस भी सॉल्व करो जो मैं होमवर्क में दे रही हूँ। और ये करने के साथ अगर कहीं पे कंफ्यूजन रह जाए तो बेटा आप अपना डाउट तो वीडियो में पूछ ही सकते हो, फिर भी लगे कि कोई कॉन्सेप्ट रह गया तो एक बारी ध्यान से फोकस के साथ वीडियो दोबारा से देख लो, जो हिस्सा नहीं समझ में आया, बहुत क्लैरिटी वहां पर भी मिल जाती है। और अब मेरी जो मुलाकात है वो आपसे होगी अगली क्लास में, जहां पर मैं आपको यूजेस बताऊंगी किसके, शैल और वुड के, ठीक है, शुड और वुड के, सॉरी शुड और वुड के यूजेस मैं आप लोगों को बताऊंगी। क्लियर है? चलो तब हम अगली क्लास में मिलेंगे जहां पर हम शुड और वुड को कहाँ इस्तेमाल किया जाए ये सीखेंगे। तो तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much.